Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूं, देखिए पैंसठ रुपए का DIVIDEND दे दिया भाई, हीरो ने कमाल कर दिया। मैं कहूंगा हीरो का कमाल, रिजल्ट में धमाल। अब रिजल्ट में धमाल तो तभी पता लगेगा जब आप रिजल्ट देखोगे। तो देखिए यहाँ पे DIVIDEND जरूर पैंसठ रुपए का दिया गया है। मैं बार बार आपको यही कहता हूं कि परसेंटेज पे मत जाइए भाई, एक्चुअलिटी पे जाइए, एक्चुअलिटी। और दूसरी चीज, एक बात और कहना चाहता हूं, बिल्कुल सीरियस बात। स्टॉक आम स्टॉक मार्केट में बहुत लोग आते हैं, नए लोग आते हैं, बहुत जल्दी निकल के भाग जाते हैं। क्यों निकल के भागते हैं? क्योंकि लॉस कर जाते हैं। और लॉस तभी होता है जब आप किसी की बताई हुई टिप पे विश्वास करते हो कि ये खरीद लो, वो खरीद लो। मेरा अपना मानना है कभी किसी की टिप पे विश्वास मत करो। अभी किसी व्यूअर ने ये क्वेश्चन रेज किया था, इसीलिए मैं कह रहा हूं किसी भी पेड सर्विस पे विश्वास मत करो, बल्कि किसी की टिप पे भी विश्वास मत करो। लेकिन सीखो, लर्न करो, ऑब्जर्व करो और फिर उस ऑब्जर्वेशन को अपनी डे टू डे बेसिस पे प्रैक्टिस करो। और जब जाके अगर कोई कुछ बताता भी है ना, तो आप अपने एंड पे उसको, अभी अगर मैं भी बता रहा हूं तब मेरा मानना यह है कि आपको अपने एंड पे उसका ऑब्जर्वेशन करना है। हाँ, ये मैं सही कर रहा हूं, क्योंकि वो लर्निंग अगर आप कर पाओगे, वो लर्न लर्निंग कर्व जो है आपका अच्छा होगा, तभी आप लॉन्ग टर्म में सर्वाइव कर पाओगे। अदरवाइज आप साल दो साल में स्टॉक मार्केट से निकल जाओगे, पैसा कमाओगे नहीं, गवाओगे ज्यादा। तो यहाँ पे देखिए हीरो पैंसठ रुपए का DIVIDEND, देखते हैं इसके बारे में, साथ में फंडामेंटल टेक्निकल जानते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहां पे आपको बेहतरीन इंफॉर्मेशन मिलती है बिल्कुल मुफ्त। और साथ में टेक्निकल का कोर्स मैंने बिल्कुल scratch से स्टार्ट किया है और उसके लिए एक मेंबरशिप मैंने सीरियस लर्नर्स के लिए वो मेंबरशिप स्टार्ट रखी है और उसकी फीस भी कुछ नहीं है, मात्र फिफ्टी नाइन की। यूट्यूब का जो यहाँ पे मेंबरशिप वाली चीज़ है वो बेसिक रखा गया है, ये नहीं कि आपको gold member, diamond member, platinum member वाला कुछ नहीं रखा गया, बिल्कुल basic to add some seriousness, क्योंकि यहां पे अगर आप लर्न करोगे तो आपका फायदा होगा। टिप पे, पेड सर्विस पे विश्वास मत करो, वो भी एक पैसा, इतने से अच्छा तो आप कोई शेयर खरीद लो इतने पैसे का, पंद्रह हजार, बीस हजार, पचास हजार, साठ हजार, जितने में बहुत महंगी महंगी टिप्स होती है भाई, आपको यकीन नहीं होगा। लेकिन कोई आपको ये नहीं बताएगा कि आपको खुद ऑब्जर्व करना है, चीजें आपको खुद सीखनी है। फिलहाल मैं आपको लेके चलता हूँ स्टॉक की तरफ, क्योंकि टाइम हमारे पास कम है। ये देखिए, लास्ट ईयर पचपन रुपए का DIVIDEND दिया था जनवरी में, लेकिन साथ के साथ फाइनल DIVIDEND अप्रैल में भी देता है बत्तीस रुपए का। आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि स्टॉक कौन सा है। देखिए स्टॉक का नाम जानिए, Hero MotoCorp लिमिटेड की बात कर रहा हूं, जो कि बहुत बड़ा प्लेयर है मोटरसाइकिल का, बहुत बड़ा प्लेयर है। चौबीस सौ का प्राइस है, आज दो परसेंट का उछाल देखने को मिला। डिलीवरी की अगर मैं बात करता हूं तो सैंतीस परसेंट की डिलीवरी देखने को मिली। रिजल्ट बाद में देखेंगे, पहले देखते हैं स्टॉक का कारोबार। अड़तालीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, चौबीस सौ का प्राइस, बुक वैल्यू सात सौ चौबीस की है, पी रेशियो हर चौदह रुपए पे एक रुपए कमाता है। देखिए ये बेसिक बेसिक चीजें मैं आपको बताता हूँ। What is P ratio, कई बार बता चुका हूं।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक्स भी देखने को मिलेंगे। ये डिटेल डेट ना के बराबर है, अच्छी बात है। इंट्रिंसिक वैल्यू अच्छा है, पीजी रेशियो अच्छा है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे DIVIDEND यील्ड बहुत ही बढ़िया है। अब बात आती है प्रॉफिटेबिलिटी की। अगर मैं प्रॉफिटेबिलिटी आपको दिखाऊं, देखिए किस तरीके से रिवेन्यू तीस हज़ार करोड़ के आसपास है। पिछले कुछ टाइम से दो हज़ार उन्नीस में रिवेन्यू हल्का सा बढ़ा था, लेकिन इस, अभी लग रहा है कि पिछले बारह महीनों में रिवेन्यू कम हुआ है। अब देखते हैं इस बार के नंबर्स कैसे हैं, क्या इंप्रेसिव है नहीं है, वो हमें बताएगा रिजल्ट। रिजल्ट कब आया सबसे इंपॉर्टेंट बात। कभी भी अगर आप रिजल्ट देखते हो तो ये देखें कब आया, क्या वो मार्केट क्लोजिंग our से पहले आया या फिर मार्केट क्लोजिंग our के बाद आया। अगर आया है पहले तो मतलब ऑलरेडी उसका असर मार्केट पे पड़ गया होगा। अगर आया है बाद में तो मतलब कल की डेट में आपको गैप अप ओपनिंग या गैप डाउन ओपनिंग जो भी जैसा रिजल्ट रहा वैसा देखने को मिलेगा। तो रिजल्ट आया है पौने छह बजे के आसपास। पौने छह बजे के आसपास जो रिजल्ट आया है, रिजल्ट कैसा रहा उसकी बात करते हैं। पहले DIVIDEND की चलिए बात कर लेते हैं। तो DIVIDEND पैंसठ रुपए का डिक्लेयर किया, वो ऑलरेडी आपने टाइटल में देख लिया होगा। लेकिन रिकॉर्ड डेट कब की है, हर DIVIDEND से एसोसिएटेड एक रिकॉर्ड डेट होती है, वो आपको ध्यान रखनी है। रिकॉर्ड डेट कब की है, क्योंकि ये रिकॉर्ड डेट जो होती है इसी के हिसाब से तो आपका तय होता है कि आपको DIVIDEND मिलेगा या नहीं मिलेगा। अब कंफ्यूजन है, दूर करनी है तो जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, उस पर क्लिक करके अपना रिकॉर्ड डेट के बारे में कि मुझे शेयर कब खरीदना है उस कंफ्यूजन को क्लियर कीजिए। हम देखते हैं यहाँ पे रिकॉर्ड डेट फरवरी अठारह दो हज़ार बीस, आज की डेट कितनी है, छह फरवरी, अठारह फरवरी की रिकॉर्ड डेट है। चलिए इंटरिम DIVIDEND है, पंद्रह दिन के अंदर निपटाना होता है रिकॉर्ड डेट। तो अब पैंसठ रुपए का DIVIDEND है, लेकिन रिजल्ट अच्छा रहा या नहीं रहा वो है, लिख तो दिया हमने रिजल्ट में धमाल है, तो मुझे लग रहा है भाई रिजल्ट में धमाल है या कमाल है, वो देखते हैं। प्रॉफिट देख के मुझे लगा धमाल है, लेकिन नेट इनकम अगर मैं टोटल इनकम देखूं तो वो मुझे कम देखने को मिल रही है, लेकिन प्रॉफिट में धमाल किया। देखिए आठ हज़ार दो सौ अट्ठाईस करोड़ का जो टोटल इनकम था, ये कंसोलिडेटेड नंबर है और करोड़ में है आठ हज़ार एक सौ अट्ठाईस करोड़। पहले मैं ये नंबर्स हिंदी में बोलता था, बहुत सारे लोग हैं जो लोग हैं जिनको नंबर जो है ये हिंदी में बोलते हैं तो कहते हैं थोड़ा इंग्लिश में बोल दिया करो नंबर। चलिए इंग्लिश में बोल लेते हैं, इंग्लिश में भी इतनी अच्छी नहीं है बट ठीक है, इतना नंबर तो बोल ही लेंगे। सात हज़ार दो सौ उनसठ करोड़ अभी का टोटल इनकम है, which is, आप देखिए कितना कम है टोटल इनकम। रेवेन्यू में गिरावट आपको देखने को मिल रही होगी। देखिए मैं आपको डिटेल में बताने की इसलिए कोशिश करता हूं टोटल इनकम से ताकि आप रिलेट कर पाओ चीजें। अब मैं बात करता हूं profit before tax. Profit before tax अगर मैं देखूं ग्यारह सौ उनचास करोड़ से इस बार गिर के एक हज़ार चौवालीस करोड़ के आसपास, मतलब कि सीधे सीधे सौ करोड़ का प्रॉफिट बिफोर टैक्स में गिरावट रहा। लेकिन प्रॉफिट बिफोर टैक्स का ये गिरावट है, लेकिन नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अगर मैं देखूं तो मुझे नौ सौ पाँच करोड़ का टैक्स जो प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, नौ सौ पाँच करोड़। अगर मैं बात करूं यहाँ पे सात सौ बहत्तर करोड़ से प्रॉफिट बढ़ के इतने ऊपर चला गया, यानी कि अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस प्लस पाँच, एक सौ तैंतीस करोड़ का जंप, जो कि अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है। जब आप खाली प्रॉफिट प्रॉफिट को देखोगे तो आप कहोगे रिजल्ट में धमाल हो गया, लेकिन जब आप इन नंबर्स को देखोगे आप कहोगे भाई यार टोटल इन रेवेन्यू तो गिरा हुआ दिख रहा है, बिफोर टैक्स भी गिरा हुआ दिख रहा है, ये तो खाली टैक्स की वजह से बचत हो रही है। तो भाई यही तो अगर आप पूरा रिजल्ट देखोगे तब आपको ये क्लियर पिक्चर देखने को मिलेगी। अब अर्निंग पर शेयर अगर आप देखें अड़तीस से बढ़ के पैंतालीस के आसपास हो गई है। क्यों हुई है? क्योंकि प्रॉफिट बढ़ा हुआ है। तो यही नहीं, अभी तो हम आपको लेके चलेंगे टेक्निकल पे। बेसिक फोकस रखा कीजिए टेक्निकल पे, टेक्निकल ही सब कुछ है भाई। मेरा तो यही मानना है कि टेक्निकल ही सब कुछ है, टेक्निकल हमको बहुत जानकारी देता है और मैं तो आपको मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस करवाता हूं। और दूसरी चीज, बहुत सारे लोग पूछते हैं कौन सी वेबसाइट कौन सा यूज करते हो, कुछ नहीं है, Zerodha का जो काइट वाला वेबसाइट है ना, kite dot Zerodha dot com, उस पर यह सारा कुछ आपको मिलता है। ये चार्ट कोई स्टॉक सर्च कर लीजिए। अब ये Hero MotoCorp हमने सर्च किया, ये मंथली टाइम फ्रेम पे मैं आपको बता रहा हूँ, मंथली टाइम फ्रेम देखिए हमारे बेसिक बेसिक डेफिनेशन होती है, बिल्कुल बेसिक्स बारीकी के साथ। क्या होता है अप ट्रेंड, ये देखिए, ये हर चार्ट में मैं आपको यही चीज दिखाता हूं। अब ये अप ट्रेंड के बाद अगर आप देख पा रहे हो यहाँ पे हल्का सा शेयर गिरा, लेकिन मैं इस पूरे के पूरे उसको कहूंगा कि एक काइंड ऑफ करेक्शन। आप कहोगे हाँ ये रेंज था, ये साइडवेज ट्रेंड था, इसके बारे में अभी मैं आपको जो अगला वीडियो बनाऊंगा, बिल्कुल मेंबरशिप वालों के लिए कह रहा हूं, जो अगला वीडियो बनाऊंगा तो वहां पे ये पूरे ट्रेंड्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा, ताकि वो आपको आप उसका फायदा ले पाओ, वो इंपॉर्टेंट चीज रहेगी। इस वीकेंड पे वो वीडियो का सीरीज मैं स्टार्ट कर रहा हूं। दूसरी चीज फिर से देखिए, फिर पॉजिटिव ट्रेंड आता है, फिर एक हल्का सा करेक्शन आता है, फिर पॉजिटिव ट्रेंड आता है, लेकिन इस बार का करेक्शन बहुत बड़ा है। और करेक्शन के साथ साथ सपोर्ट कहां पे लिया है, पुराने सपोर्ट के लेवल पे यहां पे सपोर्ट लिया गया है। क्या यहां से बाउंस बैक आएगा या स्टॉक में गिरावट आएगी? अब आगे चलते हैं, स्टॉक को देखते हैं। ये तो हमारे पास क्या था, मंथली चार्ट। हमको देखना है छोटे चार्ट में, हर टाइम फ्रेम पे आपको मैं इसीलिए दिखाता हूं। मंथली चार्ट में एक सीधी स्ट्रेट लाइन आपको वीकली चार्ट पे क्या दिखेगी, अप डाउन मोमेंटम देखने को मिलेगा। अब आप देखिए ये पर्टिकुलर मोमेंटम आप देखिए, यहां से जब इस स्टॉक ने पॉजिटिविटी ली थी और जब भी ये, क्योंकि करेक्टिव फेज था अच्छा खासा, लेकिन ये देखिए ये इक्वल बॉटम आप कहोगे इसको, लेकिन मैं इसको इक्वल बॉटम नहीं कहूंगा, मैं कहूंगा भाई लोअर लो नहीं बना, लोअर लो नहीं बना। लेकिन अच्छी बात यह है कि यहाँ पे लोअर हाई, हायर हाई भी नहीं बना। यहाँ पे देखिए यहाँ पे यहाँ पे हायर लो बन गया, जो कि काफी पॉजिटिव बात थी। और सबसे अच्छी बात तो ये थी कि हायर हाई बनने के साथ साथ ये ब्रेकआउट का लेवल, यही तो हम तलाश करते हैं जब हम पोजिशनल ट्रेडिंग करते हैं। स्विंग ट्रेडिंग में तो हम इस पॉइंट का तलाश करते हैं। अब आप देखिए शेयर रैली आई, करेक्शन आया, फिर रैली आई, लेकिन अब धीरे धीरे देखिए ये पॉइंट हर कोई सीखना चाहता है कि रिवर्सल, रिवर्सल सीखना हर कोई चाहता है, लेकिन रिवर्सल अगर आप देखोगे तो रोजमर्रा की जिंदगी में बहुत सारे रिवर्सल देखने को मिलते हैं। अब Hero MotoCorp में ही मैं आपको रिवर्सल यहाँ पे दिखाता हूँ। देखिए हर चार्ट हमको कुछ ना कुछ दिखाता है। ये वाला रिवर्सल दिखाऊंगा यहाँ पे। देखिए स्टॉक में पॉजिटिव स्ट्रेंथ आता है, देखिए हायर हाई बनता है, हायर हाई बना, लेकिन यहाँ पे हमारे पास हायर लो ये पॉइंट था। अब यहाँ पे आप देखोगे हायर लो टूट जाता है, देखिए नहीं सॉरी ये हायर लो नहीं कहूंगा मैं इसको, ये ये देखिए ये लो पॉइंट था इसका, यहां से लो टूटता है और हमारा क्या बनता है लोअर लो। जरा ध्यान दें यहाँ पे लोअर लो बनता है।
लोअर लो बनने के बाद जब पहले ही लोअर लो बन गया तो हमारे पास एक तो यहाँ पे कंफर्मेशन अभी हुआ नहीं है कि हमारा लो जो है वो जो हाई है, जो पुराना हमारे पास हाई ऑलरेडी था वो टूटा है, लेकिन कंफर्मेशन नहीं हुआ। अब कंफर्मेशन कब होगा यहाँ पे भैया, अब तो हमारा लोअर हाई भी बन गया, लोअर लो भी बन गया। अब आप कहोगे यार अब तो कंफर्म हो गया, डेफिनेटली कंफर्म हो गया, लेकिन कंफर्म तो तब होगा जब ये नीचे को गिरेगा। नीचे को गिरा और ये पुराना लो पॉइंट इसने यहाँ पे तोड़ दिया, अब आपका कंफर्मेशन श्योर कि स्टॉक में डाउन ट्रेंड आ चुका है, ट्रेंड आपका रिवर्स हो चुका है। बेसिक ये चीज समझ ले, हर टाइम फ्रेम पे आपका फायदा होगा। फिर नीचे गिरता है, फिर से लोअर लो बनाता है और अच्छा, फिर से ऊपर जाएगा, हायर हाई लोअर हाई बनाएगा और अच्छा। अब देखिए किस तरीके से नीचे आया है धड़ाम से। लेकिन अब अच्छी बात यह है कि स्टॉक ने जो बॉटम जो है वो इस तरीके से एक एक रुकावट सा दिख रहा है बॉटम में, जो कि अच्छी बात है। लेकिन आप ऐसा नहीं कह सकते कि यहाँ पे ट्रेंड रिवर्स हो गया, अभी कुछ है ही नहीं ऐसा देखने को कि ट्रेंड रिवर्स हो गया, तो वो इंपॉर्टेंट है भाई। अब हम चलते हैं डेली टाइम फ्रेम पे, उसको सीखते हैं उसमें क्या बता रहा है। देखिए जब हम टेक्निकल एनालाइज करते हैं तो टाइम तो लग जाता है। तो देखिए टाइम फ्रेम पे अगर मैं बात करूं डेली टाइम फ्रेम पे, तो stock two hundred day moving average से नीचे है, मतलब अभी लॉन्ग का पॉसिबिलिटी नहीं है भाई। और देखिए एक रेंज में ट्रेड कर रहा है स्टॉक, देखिए रेंज में ट्रेड कर रहा है, ये रेंज सबसे पहले तोड़नी इंपॉर्टेंट है। अगर रेंज में देखूं, ये रेंज है मेरी चौबीस सौ अस्सी के लेवल की रेंज है, ये तोड़नी इंपॉर्टेंट है। पहले ये टूटे, stock two hundred day moving average से ऊपर जाए तभी एक लॉन्ग की सोच सकते हो आप। फिलहाल तो आप देखिए लॉन्ग की इसमें सोच नहीं सकते। अब हम सोचते हैं आगे, अगले अगर आवरली चार्ट में देखूं तो थोड़ा सा पॉजिटिविटी देखने को मिली है, रिजल्ट में प्रॉफिट अच्छा है लेकिन रिवेन्यू में थोड़ा कमी है, तो मुझे थोड़ा अच्छा लगा नहीं। फिलहाल मैं वाइंड अप करता हूं वीडियो को और उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you, thank you for watching the video.